अरे ये मोदी ने तो हदी कर दिया यार अरे डिक्टेटर इंसान है यार छोड़ना परिशान करके रख दिया है मोदी ने नमस्ते गुरू एकदम सच बात कहीं है अपने, यह मोधी ने परिशान कर दिया है, मौन होकर बैठे रहना और ज्यादा से ज्यादा कूछ फाइले साइंड करनी होती है, मैं कहता हूं कुछ करना ही है, तो गोटाला करो, कौन मना कर रहे हैं, पांच साल मिले जैसे तेसे, उसे कहां ये गरीबों के बैंक खाते खोलने में वेस्ट करे, उससे अच्छा अपने खाते ना भर ले, क्या बोलते हूँ, और मोधी एक नंबर का ताना शाह है, डिक्टेटर, अरे बड़े बड़े फैसले अपने दम पे ले लिए, अरे किसी के पर उसकी फैसले लिये था यार, सच में, सुसाइट जैसे, और पता है कि भाई खतम हो जाएगा, अगर सिस्टम ने सपोर्ट नहीं दिया तो, पर नहीं, आई तो भाई है ना, क्या ज़रूर है ते सुबह पांच बचे उटकर काम पे लगने के हैं, अरे लोगों की आदत भी गड़ रही है उनका ऐसा भीएवेर देखके, एक तो पूरे साल में एक भी छुट्टी नहीं लेता, और गिवाली में कहा जाता है पता है, बॉर्डर पे, जवानों से मिलने है, यह पी एम मोदी एकदम बेकार है, मेडिया वालों को कॉक्टेल पार्टी नहीं देता, कुछ तो शरम करो, कुछ तो शरम करो, आपने तो दुनिया में देश का नाम कर लिया, लेकिन सुना है, कि उनके भाईयों के बच्चों ने अब तक प्लेन नहीं देखा अंदर से, अरे भाई आप तो रिपोटर लग रहे हैं, अरे ज़रा समझाईए इन सब को, ज़रा करती है, और यह मेकेन इंडिया और स्टैंड अप इंडिया से क्या होने वाला है, कुछ नहीं, और तुम लोग मुफ्ती रेवडियां बाटते रो, बस, आई, नहीं चाहिए हमें स्वच्छ इंडिया, नहीं चाहिए हमें न्यू इंडिया, हमारा ओल्ड इंडिया ही सच में, ऐसा पियंड तो इंडिया में आया ही नहीं, सही कहान है मेरे भाई, यार ऐसा पियंड तो सच में कभी नहीं आया इंडिया में, किसी को इंट्रेस्ट ही नहीं है, लालू परसाद यादव को उनके बेटे को सेट करना है, मुलायम सें यादव अपनी पूरी फैमिल को सेट करने में लगे हैं सोनिया जी को राहूल को सेट करना है अरे पर ये तो सोचो कि इस देश को सेट करने में किसको इंट्रेस्ट है अगर आज मोधी फेल हुआ ना तो अगले सौ सालों तक कोई प्राइम मिनिस्टर करप्शन के सामने लड़ने की हिम्मत ही नहीं करेगा सिर्फ दो हाथ जोड़ेगा और तौबा करेगा फिर बस करते रहना मेरा भारत महान मेरा भारत सर मुझे आपका नमबर दोना मैं इस पर स्टोरी करूँगा सर आपका नाम मैं हूँ विकास मैं हूँ गुजराथ सेव कर लेना